नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary। आज एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं और ये अहम मुद्दा है। इस देश में जो डेमोक्रेसी है, जो न्यायपालिका है, जो संसदीय जनतंत्र है, उसको चुनौती क्यों दी जा रही है? क्या लोकतंत्र को कमजोर करने का प्रयास है? क्या जो हमारी संवैधानिक संस्थाएं हैं उनको चुनौती दी जा रही है, उनकी सत्ता को चुनौती दी जा रही है, उनके फैसलों को चुनौती दी जा रही है? और अगर कानून पार्लियामेंट में नहीं बनेंगे तो क्या सड़कों पर बनेंगे? और किसको हमारे संविधान में कानून बनाने की इजाजत दी गई है? उनको लागू करने की जो मशीनरी है उसमें कुछ दोष हो सकते हैं, उनमें सुधार की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन अगर व्यवस्थाओं को हम पंगु बनाने की कोशिश करें और सरकारें और व्यवस्थाएं और हमारे पॉलिटिकल पार्टियों के नेता अगर वोट बैंक पॉलिटिक्स में फंस करके संविधान की रक्षा करने का, कानून व्यवस्था को लागू करने का जो उसका मूल दायित्व है, वो अगर उसी को भूल जाएं या पथभ्रष्ट हो जाएं, तो ऐसे में ये कितनी बड़ी चुनौती है किसी डेमोक्रेटिक सिस्टम के लिए। और ये सवाल क्यों खड़े हुए हैं आप अच्छे तरीके से अब तक समझ गए होंगे। तो पहले अपने खास मेहमान को जोड़ लेते हैं और उसके बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। मुंबई से मेरे साथ जुड़ गए हैं जाने माने पत्रकार, लेखक, मार्मिक के पूर्व संपादक, मनीषी चिंतक Bhau Torsekar। भाऊ, बहुत अभिनंदन है, नमस्कार।
नमस्कार।
भाऊ, जिस तरीके से घटनाएं हो रही हैं, जिस तरीके से हमारी व्यवस्थाओं को पंगु और बंधक बनाने की चेष्टाएं होती हैं और फिर तरह-तरह के जस्टिफिकेशन देने की कोशिश की जाती है, क्या ये किसी भी लोकतंत्र के लिए शुभ संकेत हैं?
तो ये मैं हमेशा मानता हूं कि लोकतंत्र की एक कमजोरी होती है और वही उसकी ताकत भी होती है। कमजोरी ये है कि जो मुझे मंजूर नहीं वो भी मैं सुनूंगा, इसको लोकतंत्र बोलते हैं।
अगर मुझे मेरा मेरी बात है वो सुन लो, मैं आपकी बात नहीं सुनूंगा, ये लोकतंत्र होता नहीं। लेकिन पिछले सात साल से हम ये देख रहे हैं कि ऐसे बत, बताने की कोशिश हो रही है, समझाने की कोशिश हो रही है कि भैया दूसरे की ना सुनो और अपनी कहते रहो, इसी को लोकतंत्र बोलते हैं। इसी को लोक, आपको याद होगा कि पिछले सात साल में जब जब पार्लियामेंट में बात हो गई तो अपोजिशन चाहे जितनी निंदा करे मोदी की, मोदी और बीजेपी ने सुनी है, लेकिन जब उसका जवाब दिया जाता है तो या तो मस्ती की जाती है, गड़बड़ किया जाता है, धमाल किया जाता है, या तो वॉकआउट किया जाता है, यानी कि हम आपकी बात नहीं सुनेंगे। हाँ, लोकतंत्र है इसलिए आपको हमारी बात तो सुननी पड़ेगी, क्योंकि लोकतंत्र तो आप मानते हो ना। ये ऐसी बात हो गई कि भैया तुम औरत हो, तुमको इज्जत सम्मानी है और हम तो इज्जत लेते रहेंगे, हम हर समय तेरी इज्जत लूटने की कोशिश करेंगे और इसको ही इज्जत और संस्कृति मानो। समझते हो, ये बहुत डरावना ऐसा डिस्क्रिप्शन है, लेकिन वही सच है। लेकिन एक बात सुनो और एक बात समझ लो कि जब औरत अपनी इज्जत बचाना छोड़ दे तो क्या हो सकता है। इन लोगों ने यह समझना जरूरी है। आप औरत को नंगा करना चाहते हो, लेकिन जब एक औरत अपने कपड़े निकाल कर नंगी तुम्हारे पीछे दौड़ेगी तो मुंह छुपाने के लिए जगह नहीं रहती। ये भी उतनी ही सच्चाई है। हमने देखा है बहुत जगह फिल्मों में या कहानियों में बताते हैं कि दस गुंडे एक औरत की छेड़ने की कोशिश करते हैं, वो अपने कपड़े संभालने की कोशिश करती है, लेकिन अगर उसने वो छोड़ दिया तो क्या करोगे? और ये मैं मजाक नहीं मैं बोल रहा हूं, यही बात आप थोड़ी समझ लो। अफगानिस्तान में क्या हुआ है, अब अमेरिका की फौज वहां बैठी थी, तब तक हर एक आदमी, अब हर गुट जो था वो खुरासान आई, आईसिस होगा, तालिबान होगा, या मुजाहिदीन होगा, या कोई हक्कानी नेटवर्क होगा, पाकिस्तानी आईएसआई होगा, या एमनेस्टी इंटरनेशनल होगा, ह्यूमन राइट्स वाले होंगे, ये सब किसको किसकी छेड़ निकाल रहे थे? अमेरिकन फौज की छेड़ कर निकालते थे। अब वो वो तो उठकर निकल गए। अब क्या हो रहा है देखिए, तो जिस जो हालत वहां अमेरिकन फौज की थी या अमेरिकन फौज के भरोसे चल रही अब्दुल गनी गवर्नमेंट की थी, वही सिचुएशन हमेशा डेमोक्रेसी की होती है। जब तक वो संभालने की कोशिश करेंगे तब तक हर कोई आके उसको दादागिरी करेगा, गुंडागिरी करेगा, और जब वो निकल जाता है वो बोलता है खत्म, अब नहीं चाहिए डेमोक्रेसी, गणतंत्र की जरूरत नहीं। तो आपस में भिड़ जाने से हर आदमी दूसरे को मारना चाहता है क्योंकि खुद को बचाना चाहता है, कोई रूल ऑफ लॉ नहीं रहता। तो ये बताने की कोशिश हो रही है, हाँ वही तो डेमोक्रेसी है। इसलिए बात क्या होती है, तालिबान से चर्चा होनी चाहिए, तालिबान से चर्चा होनी चाहिए, लेकिन जो इंडिया में जो गवर्नमेंट बनी हुई है, चुनाव से बनी है, उससे बात नहीं करेंगे। किसान आंदोलन का मतलब क्या है कि हम जो लोगों ने चुनकर देश में एक गवर्नमेंट बिठाई है ना, हम उससे बात करेंगे, हमारा मान लो। तो ये जताने की कोशिश हो रही है कि जो हमें मंजूर नहीं, जो जिसको हम पसंद नहीं करते, उस उसको रहना नहीं चाहिए, बस उसको खत्म कर दो, यही डेमोक्रेसी है। और जब हम रहेंगे तब हम मनमानी करेंगे। आपने एक, आपने एक सेंटेंस यूज किया था, वाक्य बोला था, उस वो मैं दोहराता हूं। आपने क्या बोला कि पार्लियामेंट में नहीं तो क्या सड़क पर कानून बनेंगे, यही बोला आपने। ये आपका सेंटेंस नहीं है, ये वाक्य आपका नहीं है, ये कपिल सिब्बल का है, ये चिदम्बरम का अन्ना आंदोलन के टाइम का, याद है?
जी जी।
तो क्या जंतर मंतर पर कानून बनेंगे? कानून तो संसद में ही बनेगा। आज वो क्या बोल रहे हैं, नहीं नहीं आंदोलन का तो अधिकार है। तो अन्ना हजारे को या केजरीवाल या लोकपाल की जो टीम थी उनको अधिकार नहीं था। रामदेव के जो बैठे थे धरना पकड़ के रामलीला पर, उसमें पूरी पुलिस किसने घुसाई थी, वही बोलते हैं। और उन्होंने तो कुछ जलाया नहीं था, वो मैदान में बैठे थे, तो उन पर लाठियां चलाई थी। और वो ही आज रास्ते पर कानून बनाने का समर्थन कर रहे हैं और उसको डेमोक्रेसी बोलना चाहते हैं।